हम अपना पहला कैमरा खरीदते हैं तो वो कुछ इस उम्मीद से खरीदते हैं कि अब इसके द्वारा ली गई हर एक फ़ोटो एकदम प्रोफेशनल जैसी टॉप क्वालिटी की आएगी। और हमारे इस भ्रम को टूटने में ज़्यादा समय नहीं लगता जब हमको ये पता चलता है कि भाई खाली कैमरा लेने से कुछ नहीं होता, अच्छी फ़ोटो क्वालिटी के लिए कैमरा के साथ साथ बढ़िया लेंस का होना भी उतना ही ज़रूरी है। और इसी के साथ हमारी सही लेंस ढूंढने की जद्दोजहद शुरू होती है और हमको पता चलता है कि साला ये दुनिया में तो नाना प्रकार के लेंस भरे पड़े हैं और इन सारे लेंसेज में से हमारे लिए कौन सा ठीक रहेगा, अब इसका पता कैसे करें। और तभी आपके पास उड़ती उड़ती खबर आती है, भाई portrait lens ले लो, एकदम पलंग तोड़ क्वालिटी की फोटोज आएंगी। और यहाँ से शुरुआत होती है portrait lens पे रिसर्च करने की, जो कि अपने आप में किसी पीएचडी से कम नहीं है। और अंत में निष्कर्ष ये निकलता है कि portrait lens के अंदर सबसे खास चीज़ जो होती है वो होती है इसका अपर्चर, अर्थात एफ नंबर। ये नंबर जितना छोटा होगा आपकी फोटो में उतना ज़्यादा बैकग्राउंड ब्लर आएगा, और बैकग्राउंड ब्लर बोले तो सिनेमैटिक लुक। और इस जानकारी को लेकर हम पूरे उत्साह के साथ निकल पड़ते हैं उस portrait lens की तलाश में जिसका एफ नंबर सबसे छोटा हो। और तभी हमारा सामना जीवन के दूसरे कड़वे सच से होता है। एक लेंस का अपर्चर जितना छोटा होता है उस लेंस की कीमत उतनी ही ज़्यादा बढ़ती जाती है। और धीरे-धीरे आपको ये पता चलने लगता है कि भाई लेंस में ये सारी खूबियाँ एक साथ ढूंढ पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन आज काफ़ी समय बाद जाके मेरे को एक ऐसा portrait lens मिला है जिसमें ये 36 के 36 गुण मिलते हैं। इसमें f one point two का मैसिव अपर्चर देखने को मिलता है, इसमें बढ़िया ऑटो फोकस भी है, इसकी फ़ोटो क्वालिटी भी बहुत बढ़िया आती है, और सबसे इम्पॉर्टेंट ये अपनी कैटेगरी में सबसे सस्ता लेंस है। अगर इसमें ये एक वीकनेस नहीं होती जिसके बारे में हम आगे जानेंगे तो ये इस सदी का best budget portrait lens होता। सो, दोस्तों हम viltrox के 75mm f1.2 वाले लेंस की बात कर रहे हैं, जो कि एक पोर्ट्रेट्स कैटेगरी का लेंस है और ये APS-C camera के लिए डिज़ाइन किया गया है। इस वक्त जो लेंस मैं यूज़ कर रहा हूँ ये Sony APS-C के लिए बना है, जैसे कि अपना Sony A6000, A6400 या फिर इनके जो ZV series के APS-C camera आते हैं। और अगर आप दूसरे कैमरों की बात करें तो ये सेम लेंस आपको fuji और दूसरे कैमरा सिस्टम्स के लिए भी अवेलेबल है मार्केट में। मैं सबके लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। अब इससे पहले कि मैं आपको इस लेंस का अनबॉक्स करके दिखाऊं, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। ये लेंस मैंने अपने पैसों से खरीदा है और इस वीडियो में मैं आपको अपना जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है इस लेंस के साथ वो शेयर करूंगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी से इस लेंस की अब हम Unboxing कर लेते हैं। सो दोस्तों ये कुछ इस प्रकार के बॉक्स में आता है हमारा लेंस जो आता है, और सामने से ये बॉक्स ऐसा दिखता है। और जल्दी से इस बॉक्स को हम खोल लेते हैं और देख लेते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या कंटेंट निकलता है। तो बॉक्स को खोलने पे आपको इसके अंदर कुछ पेपर वर्क निकलता है, इंक्लूडिंग गारंटी और मैनुअल वगैरह, जो हमारे किसी काम का नहीं है उसको मैं साइड में रख दूंगा। और अब आते हैं हम लेंस की तरफ, जो हमारा मेन कंटेंट है। तो जो लेंस है वो कुछ इस प्रकार का दिखता है दोस्तों। अभी ये लेंस है, इसके ऊपर कैप और इसका जो हुड है वो लगा हुआ है।
फाइनली ये लेंस को मैंने एकदम साइड में कर लिया और ये देखिए लेंस कुछ इस प्रकार का है। अगर इसका बैक देखें तो इसके बैक में एक रबड़ की गैस्केट लगी हुई है जो कि नॉर्मली वेदर सील लेंस में लगी होती है। तो मेरे को ये नहीं पता कि ये वेदर सील है कि नहीं है, बट ये एक बढ़िया चीज़ है। साथ में अगर आप ध्यान से देखें तो इसके पीछे एक U S B C port भी है जो कि लेंस के फर्मवेयर को अपग्रेड करने के काम में आता है, अगर आगे आके viltrox कोई फर्मवेयर देता है। यह है लेंस का फ्रंट एलिमेंट जिसमें आपका 77 mm का फ़िल्टर लगता है। आ, मतलब अगर आपको एनडी फिल्टर या you filter लगाना है तो वो 77 mm का फ़िल्टर लगेगा इस लेंस में। और अगर स्विच की बात करें तो उसमें एक ये ऑटो और मैनुअल फोकस का स्विच है और साथ में एक कस्टम बटन का स्विच भी है जिसको आप अपने कैमरा में जाके इसको शॉर्टकट असाइन कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ जाके कि कैसे करना है ये। तो यहाँ पे कैमरा में मैं कस्टम की के मेन्यू के अंदर हूँ और यहाँ पे मैंने इस बटन पे सब्जेक्ट डिटेक्शन असाइन कर रखा है। तो जब भी मेरे को सब्जेक्ट मोड डिटेक्शन मोड को टॉगल करना होगा मैं इस बटन को दबाऊंगा और ये मेरे को दिखा देगा कि भाई ह्यूमन या एनिमल मैं चुन सकता हूँ इसमें से एक कुछ भी। और ये इस इस बटन की मदद से मेरे कैमरा में एक एक्स्ट्रा कस्टम बटन आ गया। अब वापस आते हैं तो यहाँ पे इसकी ये जो है ये फोकस रिंग है, ये स्मूथ है, ठीक ठाक है, बहुत ढीली भी नहीं है। और ये अपर्चर रिंग है। ये लेंस का अपर्चर आप कैमरे के मोड डायल से सेट नहीं कर सकते। यहाँ पे ये बटन दिया हुआ है, इस बटन से आप अपर्चर को डी क्लिक या स्मूथ क्लिक क्लिकेबल अपर्चर बना सकते हैं। तो अभी देखिए ये एकदम स्मूथ अपर्चर है, ये सिनेमेटोग्राफी में काम आता है। अब मैं इस बटन को फ्लिप कर दूंगा तो आप देखिए ये क्लिकेबल अपर्चर बन जाएगा। अपर्चर आपको इसी से डायल करने को मिलेगा, कैमरा से आप डायल नहीं कर सकते इसको।
दोस्तों ये लेंस मैं तकरीबन तीन हफ्तों से यूज़ कर रहा हूँ और मैंने इसको अपने पर्सनल प्रोजेक्ट्स के साथ साथ दो वेडिंग में भी यूज़ किया है। तो मेरे को इस लेंस की जो खूबियां हैं और खामियां उनको अच्छे से पता चल गया है। बट वहाँ पे बढ़ने से पहले मैं आपको इस लेंस की पिक्चर क्वालिटी कुछ सैंपल फोटोज़ दिखा देना चाहता हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि इस लेंस से किस प्रकार की पिक्चर क्वालिटी आप निकाल सकते हैं। तो दोस्तों अब डिस्कस करते हैं कि इस लेंस के क्या-क्या स्ट्रॉन्ग पॉइंट हैं, क्या-क्या वीक पॉइंट हैं, और अंत में बात करेंगे एक वो पॉइंट जो इसको एक सुपरस्टार ब्लॉकबस्टर लेंस बनने से रोक सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके स्ट्रॉन्ग पॉइंट की। दोस्तों इस लेंस का जो सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट है वो है इसका अपर्चर f1.2। इस लेंस को आप अपने एक नॉर्मल से सस्ते से APS-C camera में लगा के ऐसी क्वालिटी निकाल सकते हैं कि वो क्वालिटी एक full-frame camera को मात दे सकती है या उसकी बराबरी कर सकती है, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। और दोस्तों यही नहीं, इसका जो दूसरा स्ट्रॉन्ग पॉइंट है वो है इसकी कीमत।
1.2 अपर्चर वाले जो लेंस होते हैं वो काफ़ी एक्सपेंसिव होते हैं, कई बार वो लाखों से ऊपर की रेंज में निकल जाते हैं। लेकिन यहाँ पे ये जो लेंस है आपका, ये आपको बहुत ही नॉमिनल रेट में आपको मिल रहा है। आपको रेट आपको स्क्रीन में दिख जाएंगे। चूंकि इस लेंस की कीमत बहुत ही नॉमिनल रखी गई है तो काफ़ी सारे लोग इस लेंस को अफोर्ड कर सकते हैं और अपने बेसिक से APS-C camera में ये लेंस लगा के उसकी क्वालिटी को एकदम प्रोफेशनल लेवल तक आराम से ले जा सकते हैं बिना लाखों रुपया खर्च किए हुए। अगला जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट है इस लेंस का वो है इसकी पिक्चर क्वालिटी। बहुत बार ऐसा देखा गया है कि जब आप किसी ऐसे लेंस को यूज़ करते हैं जिसका अपर्चर बहुत बड़ा खुलता है तो उसकी फोटो सॉफ्ट आती है, लेकिन यहाँ पे अगर आप f1.2 पे भी अपर्चर लगा के इस लेंस की फोटो खींचते हैं और आपका और आपका फोकस ठीक से लॉक होता है तो आपको पिक्चर क्वालिटी एकदम शार्प देखने को मिलेगी। और जो लास्ट स्ट्रॉन्ग पॉइंट है इस लेंस का वो है दोस्तों इसकी कंस्ट्रक्शन क्वालिटी। नॉर्मली देखा गया है मार्केट में कि जो बजट सीरीज के लेंस आते हैं वो दो में से एक चीज़ पे सेक्रीफाइस करता है, या तो उनकी पिक्चर क्वालिटी और परफॉर्मेंस ख़राब होती है, और अगर वो सही है तो फिर उनकी कंस्ट्रक्शन क्वालिटी बहुत ही प्लास्टिक की होती है। लेकिन इस लेंस में आपको पिक्चर क्वालिटी, परफॉर्मेंस और साथ में कंस्ट्रक्शन क्वालिटी सब टॉप क्लास A1 मिल रहा है। अब बात करते हैं इसके वीक पॉइंट की। जो पहला वीक पॉइंट बोलूंगा, बल्कि एक ही वीक पॉइंट है इस लेंस पर, वो है इसका क्लोज फोकसिंग डिस्टेंस। बोले तो आप अपने सब्जेक्ट के बहुत पास जाके फोटो नहीं खींच सकते इस लेंस को लगा के, क्योंकि इसका क्लोज फोकसिंग डिस्टेंस इतना अच्छा नहीं है। आपको अगर इस लेंस को लगा के फोटो खींचनी है तो आपको थोड़ा सा दूर से खींचना पड़ेगा। अब बात करते हैं उस मेजर फ्लॉ की जिसकी वजह से ये लेंस इस सदी का बेस्ट portrait lens बनने से पीछे रह सकता है, और वो है ऑटो फोकस परफॉर्मेंस। जैसा कि मैंने बोला कि ये एक ऑटो फोकस वाला लेंस है। अगर आप स्टिल फोटोग्राफर हैं, आप खाली PHOTOGRAPHY करते हैं, तो स्टिल मोड में ये लेंस ठीक काम करता है, ओके काम करता है। मैंने वेडिंग शूट करी है, दो वेडिंग शूट करी है और मेरे को कोई दिक्कत नहीं आई। चाहे आप इंडोर की बात करें या आउटडोर की बात करें, दिन की बात करें या रात की बात करें, कैमरा और लेंस के ने अच्छा परफॉर्म किया, ऑटो फोकसिंग ठीक परफॉर्म किया। हाँ, अगर आप सोनी के जो नेटिव लेंस है उनसे कंपेयर करेंगे तो बिल्कुल वैसी फोकसिंग कैपेबिलिटी नहीं है, लेकिन बहुत बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। बात बिगड़ जाती है जब आप वीडियो मोड में आते हैं। वीडियो मोड में ये लेंस बिल्कुल ऑटो फोकस नहीं करता। तो अगर आप एक हाइब्रिड शूटर हैं जो फोटो और वीडियो दोनों करते हैं, या फिर आप एक सिनेमेटोग्राफर हैं, तो मेरे हिसाब से आपके लिए ये लेंस नहीं है, स्पेशली तब जब आप पूरा का पूरा ऑटो फोकस पे काम करते हैं। अगर आप मैनुअल फोकस पे काम करते हैं फिर कोई दिक्कत ही नहीं है। और आगे जाके हो सकता है कि viltrox अपना फर्मवेयर के मदद से इस लेंस की ऑटो फोकसिंग परफॉर्मेंस को इंप्रूव कर सके, बट फिलहाल अभी इसमें ऐसा कुछ नहीं है। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही। बाकी आपको बताइएगा कि मेरे को आपको ये लेंस कैसा लगा, इसके बारे में आपका क्या विचार है। इस वीडियो में दिखाई गई सारी चीज़ें इंक्लूडिंग लेंस, सबका लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और बाकी उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगेगी, और अच्छी लगी तो यार प्लीज़ लाइक जरूर दबा दीजिएगा। बाकी जल्दी मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो लेके, अपना क्या लगेगा। I will see you soon.